क्या हुआ जब साईं बाबा को लेना पड़ा बालक का रूप, उड़ा दिया उन्होंने अपने भक्तों के होश। आप देख रहे हैं Sai Jeevan Mala YouTube channel. Rajasthan के अजमेर गांव में एक टोनू नाम का व्यक्ति रहा करता था, जो अपने बाल्यकाल से ही साईं बाबा का बहुत बड़ा भक्त था। वह साईं बाबा की प्रतिदिन पूजा किया करता और हर एक गुरुवार को वह साईं बाबा के नाम से उपवास भी रहा करता था। टोनू एक किराने की दुकान चलाया करता था और उसके परिवार में उसकी वृद्ध मां के अलावा कोई भी नहीं था। मोनू अपने जीवन में बुरी आदतों से बहुत ही ज्यादा दूर रहता था। वह सात्विक जीवन व्यतीत करने में ज्यादा विश्वास रखा करता था। टोनू की आस्था साईं बाबा के प्रति बहुत ही अधिक दृढ़ थी। उसका मानना था कि उसके जीवन में कितनी भी ज्यादा संकट क्यों न आ जाए, साईं बाबा उनकी मदद अवश्य करेंगे। एक दिन की बात है, जब उनकी माँ सीढ़ियों से नीचे उतर रही थी, तभी अचानक उनका पैर नीचे सीढ़ियों से फिसल गया और वो बहुत ही तेज गति से नीचे गिर गई और वो नीचे गिर गई, जिसके कारण उनके सर से तुरंत ही खून बहने लगा। वह वहीं पर बेहोश हो गई। टोनू ने भागकर उनको उठाया। वो बहुत ही ज्यादा घबरा चुका था। टोनू ने अकेले ही अपने माँ को गाड़ी में लेटाकर उसे अस्पताल पहुंचाया। जल्द ही उनका इलाज भी शुरू हो गया। उधर टोनू का हाल चिंता से बेहाल हो चुका था। डॉक्टरों द्वारा बहुत ही देर से इलाज चल रहा था, लेकिन अभी तक टोनू की मां को होश नहीं आया था। और रात के समय जब डॉक्टर कमरे से बाहर आए तो वह टोनू को अपने पास बुलाकर कहने लगे कि हमने बहुत ही ज्यादा प्रयास किया है, लेकिन आपकी मां को होश नहीं आ रहा है। अब तो हम भी कुछ नहीं कर सकते, अब तो सिर्फ भगवान ही कुछ कर सकते हैं। टोनू ये बात सुनकर बहुत ही ज्यादा निराश हो गया और वहां पर से अपनी माँ को ले जाने लगा। अस्पताल से जाते हुए उसकी आंखों से आंसू बहते जा रहे थे। वह सिर्फ साईं बाबा को याद करते हुए अपनी माँ के लिए प्रार्थना कर रहा था। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। टोनू अपनी माँ को अपने साथ लेकर बहुत ही ज्यादा अस्पताल में भी गया, परंतु हर जगह से उसे निराशा ही हाथ लगी। अस्पताल से बाहर आते हुए टोनू बहुत ही ज्यादा टूट चुका था। तभी अचानक उसके पास एक छोटा सा बालक आया और टोनू से पूछने लगा कि आप रो क्यों रहे हैं और उनकी माँ को क्या हुआ है। टोनू चिंता के कारण उस बच्चे की बिना बातों का जवाब दिए हुए ही आगे बढ़ने लगा। तभी अचानक उस बच्चे ने टोनू की माँ के सर के ऊपर अपना हाथ रखा और फिर जो हुआ, टोनू के तो मानो होश ही उड़ गए। बालक के हाथ लगते ही उनकी माँ में चेतना सी आ गई और कुछ ही पलों में वह होश में आ गई। टोनू खुशी से पागल हो गया और वह अपनी माँ को गले लगा लिया। उसने पलटकर बालक को ढूंढा, परंतु वह बालक वहां पर से गायब हो चुका था। माँ ने टोनू से पूछा कि बेटा क्या हुआ, तुम किसे देख रहे हो? टोनू ने उनको बताया कि कैसे एक बालक के हाथ लगते ही उनको कैसे होश आ गया। इस पर उसकी माँ ने उत्तर दिया, तुम जिसे साधारण बालक समझ रहे थे वह कोई और नहीं बल्कि स्वयं साईं बाबा थे। वह आज तुम्हारे प्रार्थना को स्वीकार कर मेरे प्राण की रक्षा करने दौड़े चले आए हैं। यह सुनकर टोनू भी बहुत ही आश्चर्य में पड़ गया और फिर टोनू और टोनू की माँ ने साईं बाबा का वहीं पर धन्यवाद किया।
और उस दिन के बाद से टोनू की आस्था sai baba के प्रति और भी अधिक दृढ़ हो गई। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी, ये खास वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य करें। हम मिलेंगे अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए, बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।